हेलो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है resolution of vector. Resolution of vector का मतलब क्या होता है? देखिए, रेजोल्यूशन ऑफ vector का मतलब होता है स्प्लिटिंग ए गिवन vector. हमें कोई vector गिवन होगा और हमें उसे, उस गिवन vector को जो है स्प्लिट करना है इनटू टू vector. जब हम किसी गिवन vector को जो है दो vector में स्प्लिट कर देते हैं तो उन्हीं दो vector को जो है कंपोनेंट vector बोला जाता है। लेकिन हमें जो उन्हें स्प्लिट करना है वो इस तरीके से स्प्लिट करना है कि वो दो जो कंपोनेंट vector हमें मिलेंगे वो राइट एंगल पे, एट राइट एंगल पे प्लेस्ड होने चाहिए। यही आपका कॉन्सेप्ट है और इसी कॉन्सेप्ट की हेल्प से जो है हम जो है किसी गिवन vector को जो है दो कंपोनेंट vector में स्प्लिट करेंगे। अब देखिए इसे किया कैसे जाता है उसे समझते हैं। देखिए उसके लिए हमें सबसे पहले जो है एक एक्स एक्सिस बनानी पड़ेगी और एक वाई एक्सिस बनानी, बनानी पड़ेगी। तो ये एक्स एक्सिस है और ये आपकी वाई एक्सिस है, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ पे हमें कोई vector गिवन है, ये vector हमें गिवन है और इस vector का जो मैग्नीट्यूड है वो एफ है, ठीक है। सपोज करके इस vector का मैग्नीट्यूड हमें गिवन है वो एफ है। मुझे इस गिवन vector को जो है स्प्लिट करना है, तो स्प्लिट कैसे करेंगे? देखो, देखो यहाँ पे हमें स्प्लिट करने पे जो है दो कंपोनेंट vector मिलेंगे और ये दो कंपोनेंट vector जो है राइट एंगल पे प्लेस्ड होने चाहिए। तो देखो यहाँ पे एक ये जो एक्स एक्सिस है, ये जो वाई एक्सिस है, ये क्या ये, ये जो है 90 डिग्री पे प्लेस्ड होती हैं। तो हम एक vector इस, इस डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे और एक vector जो है इस डायरेक्शन में ड्रॉ करेंगे। तो ये जो हमें दो vector मिले ना, यही कंपोनेंट vector है। मतलब ये जो गिवन vector है, इस गिवन vector के ये जो दो नए vector हमने बनाए हैं यही कंपोनेंट vector है। मतलब इस vector को हमने क्या किया है, दो कंपोनेंट vector में स्प्लिट कर दिया है और ये दोनों के दोनों vector जो है 90 डिग्री पे प्लेस्ड भी हो रखे हैं, ठीक है। अब देखो हमारे पास ये जो vector जो हमें गिवन था इसका मैग्नीट्यूड तो हमारे पास है, लेकिन ये जो हमें नया vector मिला है जिसे हम कंपोनेंट vector बोल रहे हैं, इसका मैग्नीट्यूड हमारे पास नहीं है और इस वाले कंपोनेंट vector का भी मैग्नीट्यूड हमारे पास नहीं है। तो वो मैग्नीट्यूड हमें यहाँ पे फाइंड करना है। अब देखो एक और इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ। देखो इस vector को देखिए, इस vector की जो लेंथ है, मैंने इस vector को इससे आगे प्रोड्यूस नहीं किया, सिर्फ इतनी ही लेंथ का मैंने ये कंपोनेंट vector बनाया है। वो इसलिए बनाया है क्योंकि ये जो vector है, ये vector जो है, जैसे अगर मैं यहां से एक लाइन प्रोड्यूस करता हूं तो इस vector को जो है इस लाइन को क्रॉस नहीं करना है, ठीक है। और यहां से अगर मैं एक लाइन प्रोड्यूस करता हूं तो इस, इस कंपोनेंट vector को भी जो है इससे आगे प्रोड्यूस नहीं करना है, इतनी ही लेंथ का कंपोनेंट vector आपको बनाना है, ठीक है। अब देखो मुझे क्या करना है, यहाँ पे इन कंपोनेंट vector के मैग्नीट्यूड फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे नेमिंग कर देते हैं, ये ए है, ये बी है आपका, ये सी है और ये आपका डी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें दो राइट एंगल ट्रायंगल मिल रहे हैं, एक ए बी सी है और एक दूसरा ए डी सी है। ये आपके राइट एंगल ट्रायंगल है, ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है और ये भी आपका राइट एंगल ट्रायंगल है। अब देखो हमें यहाँ पे क्या करना है, देखो ये जो कंपोनेंट vector है और ये जो गिवन vector है, यहाँ पे कुछ ना कुछ एंगल बन रहा होगा, तो हमने मान लिया वो थीटा एंगल यहाँ पे बन रहा है, ओके। अब देखो हम क्या करेंगे, इस राइट एंगल ट्रायंगल की हेल्प से जो है ये वाला जो कंपोनेंट vector है, इस कंपोनेंट vector का मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे। इस वाले ये जो गिवन vector है इसका मैग्नीट्यूड तो हमें पता है, लेकिन इस कंपोनेंट vector का मैग्नीट्यूड हमें नहीं पता है, तो हम इस राइट एंगल ट्रायंगल की हेल्प से इस vector का जो है मैग्नीट्यूड फाइंड ईजिली कर सकते हैं। तो देखो हमें यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल लेना है, in right angle triangle ए बी सी तो देखो यहाँ पे ये क्या है, ये आपका बेस है और ये आपका हाइपोटेन्यूज है, ठीक है। क्योंकि ये बेस इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ये थीटा एंगल भी है और ये 90 डिग्री का एंगल भी है। तो किसी भी लाइन में अगर दो एंगल मेंशन हो रखे होंगे तो उसे बेस बोला जाता है, इसे हाइपोटेन्यूज बोला जाएगा और इसे परपेंडिकुलर बोला जाएगा। तो जो हमारा बेस होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या होता है, देखो base upon hypotenuse is equal to क्या होता है आपका कॉस थीटा होता है, ठीक है। ये तो आपको पता होगा, क्लास टेंथ में पढ़ा है, क्योंकि मुझे ये, ये जो ए बी vector है, इस ए बी vector का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, ठीक है। तो बेस क्या है हमारा, बेस है ए बी डिवाइडेड बाय, और ये क्या है, हाइपोटेन्यूज है। तो ये जो ए सी vector है, इस ए सी vector का मैग्नीट्यूड कितना दे रखा है, जिसे हम ए सी बोल रहे हैं, इस ए सी vector का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, एफ है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये तो मैग्नीट्यूड है एफ, ठीक है, इज इक्वल टू ये हो गया कॉस थीटा। तो हमें क्या करना है, ये जो ए बी vector है, इस ए बी vector का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। तो A B is equal to क्या हो जाएगा आपका, एफ कॉस थीटा हो जाएगा। तो ये जो ए बी vector था, इस ए बी vector का हमें मॉडुलस मिल गया है। मॉडुलस मतलब मैग्नीट्यूड, इस, इसे सिंपल ए बी भी लिखा जा सकता है, ए बी vector करके ऐसे मॉडुलस भी बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, इसका मैग्नीट्यूड मिल गया एफ कॉस थीटा, ठीक है। तो ये वाला जो vector था ना, जिसे हम कंपोनेंट vector बोल रहे थे, इसका मैग्नीट्यूड कितना हो गया, एफ कॉस थीटा हो गया, ठीक है। अब देखो हमें ये वाला जो कंपोनेंट vector है इसका भी मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे ए डी सी। तो in right angle triangle A D C आपका जो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज जो होता है वो होता है आपका साइन थीटा होता है। अब देखो यहाँ पे देखिए, देखो ये यहाँ पे ये थीटा एंगल बन रहा है, तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, ये थीटा एंगल बनेगा। अब देखो ये वाली जो लाइन है, इस वाली लाइन में ये थीटा दो एंगल मेंशन हो रखे हैं, एक 90 डिग्री और एक ये थीटा, तो इसे बेस बोला जाएगा, ठीक है। ये बेस होगा और ये वाला क्या होगा आपका परपेंडिकुलर होगा। तो हमें यहाँ पे परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज चाहिए, तो परपेंडिकुलर कितनी है, एडी है, तो यहाँ पे ये एडी आ जाएगा। एडी, ये जो एडी vector है, इस एडी vector का हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, ठीक है। और ये हाइपोटेन्यूज ये है, तो ये वाला जो vector है इसका जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, एफ है, तो यहाँ पे एफ लिख दीजिए is equal to sine theta. तो ये A D is equal to क्या हो जाएगा आपका, एफ साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमें मिल गया। ये जो ए डी vector था इसका जो मॉडुलस आया है, मतलब मैग्नीट्यूड आया है, वो कितना आया है, एफ साइन थीटा आया है। तो ये जो ए डी vector था इसका जो मैग्नीट्यूड आया है वो एफ साइन थीटा आया है, ठीक है। तो ये जो कंपोनेंट vector इसका मैग्नीट्यूड एफ साइन थीटा है, ये जो कंपोनेंट vector है इसका मैग्नीट्यूड एफ साइन थीटा है, ठीक है। इसका एफ कॉस थीटा, इसका एफ साइन थीटा। अब देखो यहाँ पे एक और एग्जांपल से समझते हैं। जैसे देखो यहाँ पे तो हमने इसे ज्योमेट्रिकली प्रूफ किया, ठीक है, लेकिन आपको इतनी मेहनत करनी नहीं है, वो तो समझाने के लिए यहाँ पे हमने इस तरीके से इसे प्रूफ किया है। लेकिन आपको जैसे मान लीजिए कोई वेलोसिटी vector दे रखा है, इस तरीके से ये वेलोसिटी vector आपको ये गिवन है और इसका जो मैग्नीट्यूड है वी है, आपको इसके कंपोनेंट बनाने हैं, तो आपको सिंपली क्या करना है, एक vector इस इस डायरेक्शन में बनाइए, एक vector इस डायरेक्शन में बनाइए, क्योंकि ये दोनों के दोनों कंपोनेंट vector आपस में परपेंडिकुलर होने चाहिए, ठीक है, राइट एंगल पे होने चाहिए। अब बना दिया आपने। अब देखो जैसे मैंने यहाँ पे कुछ ना कुछ एंगल बन रहा होगा, उस एंगल को मैंने थीटा मान लिया।
ठीक है। अब देखो ये इसका जो मैग्नीट्यूड होगा ना, जो कंपोनेंट vector गिवन vector के साथ थीटा एंगल बनाएगा तो उसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो मैग्नीट्यूड कितना होगा, यहाँ पे कॉस थीटा लिखना है और इस v को जो है यहाँ पे लिख देना है, v cos theta आएगा यहाँ पे, और यहाँ पे कितना आएगा, v sin theta आएगा। देखो यहाँ पे जैसे ये जो कंपोनेंट vector था, ये कंपोनेंट vector इस गिवन vector के साथ जो है थीटा एंगल बना रहा था, तो इसका जो मैग्नीट्यूड है यहाँ पे आपको कॉस थीटा लिखना है और ये एफ लिख देना है। सेम यहाँ पे भी मैंने वैसे ही किया है। देखो यहाँ पे ये जो कंपोनेंट vector था ये इस गिवन vector के साथ थीटा एंगल बना रहा था, तो यहाँ पे आपका कॉस थीटा आएगा और इस वी को भी यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। बस यही चीज आपको लर्न करनी है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे एक चीज, एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हमें ये कंपोनेंट बनाने क्यों पड़ रहे हैं, इसका यूज क्या है, ठीक है। तो इसे समझते हैं। देखो कोई भी जो vector होता है ना, उस vector का जो इफेक्ट होता है डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में होता है। तो जैसे ये वाला जो vector है ना, इसका इफेक्ट इस डायरेक्शन में भी है और इस डायरेक्शन में भी है, इसीलिए हमें ये कंपोनेंट vector बनाने पड़ रहे हैं। जैसे ये आपका वेलोसिटी vector है, तो इस वेलोसिटी vector का जो इफेक्ट है वो इस डायरेक्शन में भी है, इस डायरेक्शन में भी है, इसीलिए हमें ये जो है कंपोनेंट vector बनाने पड़ते हैं। अब देखो इफेक्ट का मतलब क्या है उसे मैं समझाता हूं थोड़ा। देखो जैसे आपका ये आपकी एक्स एक्सिस है, ठीक है, और ये आपकी वाई एक्सिस है, ठीक है। अब देखो अगर हम यहाँ से बॉल थ्रो करते हैं, इस बॉल को अगर हम थ्रो करते हैं तो बॉल क्या करेगा, इस तरीके से ऐसे करके ये ग्राउंड में आ जाएगा थोड़ी देर के बाद। मान लीजिए यहाँ पे आपकी ये एक्स एक्सिस है, तो देखो ये जो बॉल है, इस बॉल को हमने इस डायरेक्शन में थ्रो किया, इस डायरेक्शन में थ्रो किया, तो ये जो vector था ये वेलोसिटी का vector था, ठीक है। और ये मतलब हमने किसी we velocity से इस बॉल को थ्रो किया है। अब देखो अगर आप ध्यान से देखोगे ना, ये जो मोशन कर रहा है ना, ये जो बॉल जो इस पाथ को फॉलो कर रहा है, इस पाथ को अगर आप देखोगे ना तो ये जो मोशन है ये टू डायमेंशनल मोशन है। बॉल जो है ना, ये जो बॉल है इस डायरेक्शन में भी आगे बढ़ रही है, ऐसे आगे भी बढ़ रही है, इस डायरेक्शन में भी आगे बढ़ रही है और ऊपर की तरफ भी ये जा रही है। ये दो डायरेक्शन में मोशन कर रही है। ये जो ये जो बॉल है इस एक्स एक्सिस में, ये जो एक्सिस है ना एक्स एक्सिस, इस एक्स एक्सिस में भी आगे बढ़ रही है और इस वाई एक्सिस में भी ऊपर की तरफ भी जा रही है। ये दो डायरेक्शन में मोशन कर रही है, इसीलिए इसे टू डायमेंशनल मोशन बोला जाता है। तो देखो वेलोसिटी का vector तो इस डायरेक्शन में है, तो ये जो वेलोसिटी जब हमने इस डायरेक्शन में बॉल को थ्रो किया तो इस वेलोसिटी vector का इफेक्ट इस डायरेक्शन में भी है और इस डायरेक्शन में भी है। तो अगर हमने थीटा एंगल पे इस बॉल को थ्रो किया है तो इसका जो कंपोनेंट होगा ये we cos theta होगा और ये वाला जो कंपोनेंट होगा ये we sine theta होगा। ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, we sine theta होगा। जैसे यहाँ पे एक कंपोनेंट बनाए थे v cos theta v sine theta, तो ये जो we cos theta है ये वाला कंपोनेंट जो है क्या कर रहा है, इस बॉल को इस डायरेक्शन में आगे ले जा रहा है, और ये वाला जो कंपोनेंट है we sine theta ये क्या, ये क्या कर रहा है, इसे ऊपर की तरफ ले जा रहा है, ठीक है। यही कॉन्सेप्ट है, क्योंकि इस वेलोसिटी का इफेक्ट इस डायरेक्शन में भी है, इस डायरेक्शन में भी है, तो ये जो बॉल है ये टू डायमेंशनल मोशन कर रही है, ठीक है, समझ में आया। अब देखो एक और एक और एग्जांपल लेकर के समझाता हूं। जैसे मान लीजिए ये आपका ग्राउंड है, ठीक है, और ये यहाँ पे एक ब्लॉक रखा हुआ है और ये ब्लॉक है आपका, ये ब्लॉक है और ये ब्लॉक के नीचे ये व्हील टायर लगे हुए हैं, ठीक है। दूसरा डायग्राम बनाते हैं, ये आपका ब्लॉक है और यहाँ पे ये व्हील है, ये व्हील लगी हुई है। अब देखो इस ब्लॉक में जो है इस डायरेक्शन में क्या हो रहा है, ये फोर्स लग रहा है, ऐसे ये इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ठीक है। अब देखो ये जो ब्लॉक है, ये ब्लॉक किस डायरेक्शन में मूव करेगा, ये ब्लॉक तो इस डायरेक्शन में मूव करेगा ना, थोड़ी देर के बाद ये ब्लॉक जो है यहाँ पहुँच जाएगा, मूव करते करते यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है, इस डायरेक्शन में पहुँच जाएगा। तो देखो फोर्स तो हम इस डायरेक्शन में लगा रहे थे, तो ये ब्लॉक इस डायरेक्शन में तो मूव नहीं कर रहा है, क्या ये इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है ये ब्लॉक, ये ब्लॉक इस डायरेक्शन में तो मूव नहीं कर रहा है, ये ब्लॉक इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, क्योंकि ये जो फोर्स है इस फोर्स का इफेक्ट इस डायरेक्शन में भी है और इस डायरेक्शन में भी है, दो डायरेक्शन में इसका इफेक्ट है, ठीक है। लेकिन ये वाला जो इफेक्ट है, इस वाले इफेक्ट की वजह से ये जो, ये जो ब्लॉक है ना, ये ब्लॉक जो है इस डायरेक्शन में क्या कर रहा है, आगे बढ़ रहा है। इसीलिए हमें यहाँ पे कंपोनेंट बनाते हैं, बनाने पड़ते हैं। मान लीजिए यहाँ पे ये जो थीटा एंगल बन रहा है, तो ये कंपोनेंट क्या है, एफ कॉस थीटा है, और ये वाला जो कंपोनेंट है ये आपका एफ साइन थीटा है। तो ये जो ब्लॉक जो मूव कर रहा है ना, आगे की तरफ जो मूव कर रहा है, इस एफ कॉस थीटा कंपोनेंट की वजह से आगे मूव कर रहा है। फोर्स तो हम एफ फोर्स लगा रहे हैं, लेकिन इस फोर्स का कुछ इफेक्ट इस डायरेक्शन में भी है, कुछ इस डायरेक्शन में भी है, तो जो इफेक्ट इस डायरेक्शन में, इसी इफेक्ट की वजह से ये ब्लॉक क्या कर रहा है, आगे की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है, समझ में आया। इसीलिए कंपोनेंट बनाए जाते हैं। अब देखो कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, देन ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका। देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे कह रहा है a force of 120 newton is inclined at 60 degree to the horizontal, ठीक है। कोई फोर्स है जो कि 120 न्यूटन का फोर्स है, और वो जैसे ये आपका ये फोर्स है, ठीक है, ये आपका फोर्स vector है, ये आपका फोर्स का vector है, और ये जो है आपको गिवन है 120 न्यूटन है। लेकिन ये जो 120 न्यूटन का जो फोर्स है ये इंक्लाइंड हो रखा है एट 60 डिग्री के एंगल पे इंक्लाइंड है टू द हॉरिजॉन्टल. तो यहाँ पे ये एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, मान लीजिए हॉरिजॉन्टल लाइन है, इस हॉरिजॉन्टल के साथ जो है ये जो है जो एंगल बना रहा है ये 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, 60 डिग्री के एंगल पे ये इंक्लाइंड हो रखा है, ये हमें गिवन है, ठीक है। अब देखो आगे क्या कह रहा है, find the magnitude of horizontal component and vertical component. एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, एक वर्टिकल कंपोनेंट है, इसका हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। अब देखो ये जो vector है, इस vector के दो कंपोनेंट हमें बनाने हैं, ठीक है, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बनाना है, एक वर्टिकल कंपोनेंट बनाना है। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में बना दीजिए और एक वर्टिकल डायरेक्शन में एक वर्टिकल कंपोनेंट बना दीजिए, ठीक है। तो ये वाला कंपोनेंट क्या बोला, इस कंपोनेंट को हम क्या बोलेंगे, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बोलेंगे, और इसे हम वर्टिकल कंपोनेंट बोलेंगे। अब देखो ये वाला जो कंपोनेंट है इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, एफ कॉस थीटा होगा, और ये वाला जो होगा ये कितना होगा, एफ साइन थीटा होगा, ठीक है। तो जो हमें हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है तो वो हो जाएगा आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो हो जाएगा उसका मैग्नीट्यूड कितना है, एफ कॉस थीटा। तो एफ कितना दे रखा है हमें, 120 न्यूटन दे रखा है, और थीटा कितना दे रखा है हमें, 60 डिग्री दे रखा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 120 इंटू जो कॉस 60 डिग्री होता है उसका वैल्यू वन अपॉइंट टू होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, 60 न्यूटन आ जाएगा। इसका मतलब ये इस डायरेक्शन में 60 न्यूटन का इफेक्ट है, ठीक है। देखो ये जो फोर्स है ये तो 120 न्यूटन थी, लेकिन इसका इस डायरेक्शन में जो इफेक्ट है वो 60 न्यूटन का इफेक्ट है, ठीक है। अब देखो वर्टिकल कंपोनेंट भी निकाल लेते हैं, तो जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो कितना दे रखा है, ये एफ साइन थीटा है, ठीक है। तो एफ साइन थीटा का जो मैग्नीट्यूड है वो कितना है, एफ कितना दे रखा है यहाँ पे 120 दे रखा है, 120 इंटू साइन थीटा कितना दे रखा है, ये 60 डिग्री दे रखा है। तो ये जो साइन 60 डिग्री होता है ये रूट थ्री बाई टू होता है, और ये आपका 120 हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे 60 आ जाएगा, तो ये हो गया आपका 60 रूट थ्री न्यूटन, ठीक है। अब देखो ये 60 रूट थ्री न्यूटन है, ये जो है 60 रूट थ्री न्यूटन है और ये जो है आपका 60 न्यूटन के बराबर है। कहने का मतलब ये है कि किसी फोर्स को अगर हम इस डायरेक्शन में लगाएँगे जो कि 120 न्यूटन के बराबर है, तो ये जो 120 न्यूटन होगा ना, हम इसे इस तरीके से स्प्लिट कर सकते हैं, तो इसका इस डायरेक्शन में जो इफेक्ट होगा वो 60 न्यूटन के बराबर होगा, इस डायरेक्शन में जो इफेक्ट होगा वो 60 रूट थ्री न्यूटन के बराबर होगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन देखिए। देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कह रहा है ए मास ऑफ टू के जी, यहाँ पे मास हमें ये टू के जी दे रखा है, ठीक है। कोई ब्लॉक है इस तरीके से और उसका मास कितना है, ये टू के जी है। अब देखो लाइज ऑन ए प्लेन, ये जो मास, जो मास है जिसका, अ, कोई ब्लॉक है जिसका मास टू के जी है, वो किसी प्लेन में लाई कर रहा है, ठीक है, प्लेस हो रखा है, मतलब किसी प्लेन में प्लेस हो रखा है, making an angle thirty degree to the horizontal. देखो ये हॉराइजॉन्टल है आपका, ये आपका हॉराइजॉन्टल है, अरे इस हॉराइजॉन्टल के साथ जो है कोई प्लेन जो है 30 डिग्री का एंगल बना रहा है, ये प्लेन है, ठीक है, और ये प्लेन जो है 30 डिग्री का, यहाँ पे ये थीटा एंगल जो है 30 डिग्री हमें गिवन है, ठीक है। यही तो लिखा है a mass of two K G lies on a plane. ये जो प्लेन है यहाँ पे कोई मास टू के जी का मास इस तरीके से ये प्लेस हो रखा है, लाई कर रहा है, और ये जो प्लेन है, ये प्लेन जो है 30 डिग्री का एंगल बना रहा है टू द हॉरिजॉन्टल. इस हॉरिजॉन्टल के साथ जो है ये जो थीटा है, थीटा क्या है 30 डिग्री है, 30 डिग्री का एंगल बन रहा है यहाँ पे। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, देखो रिजॉल्व इट्स वेट। रिजॉल्व का मतलब क्या होता है, रिजॉल्व का मतलब स्प्लिट करना ही होता है। मतलब इस जो वेट है ना, इस ये जो टू के जी का जो ये जो ब्लॉक था, इस ब्लॉक का क्या होगा, वेट होगा। तो इस ये जो ब्लॉक है, ये ब्लॉक क्या कर रहा होगा, वेट क्रिएट कर रहा होगा। तो ये जो वेट की जो डायरेक्शन होती है वो वर्टिकली डाउनवर्ड होती है, ठीक है। कोई भी जो ब्लॉक होगा उसका वेट क्या होता है, वर्टिकली डाउनवर्ड होता है। क्लास नाइन्थ में आपने वेट ऑफ बॉडी के बारे में पढ़ा होगा। तो जो वेट होता है, वेट को डब्ल्यू बोला जाता है, तो उसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो किसके इक्वल होता है, एम जी के इक्वल होता है, ठीक है। ये मास ऑफ ब्लॉक है और ये जी का मतलब acceleration due to gravity G, ठीक है। तो इस ये जो vector है, ये जो वेट, वेट का vector है, इसका जो मैग्नीट्यूड है वो एम जी के इक्वल है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इसे रिजॉल्व करना है। रिजॉल्व मतलब स्प्लिट करना है। रिजॉल्व इट्स वेट मतलब इस ये जो vector है, इस vector को हमें स्प्लिट करना है। तो देखो एक मैं इसे इस डायरेक्शन में स्प्लिट कर सकता हूं और एक मैं इसे इस डायरेक्शन में स्प्लिट कर सकता हूं। देखो इस डायरेक्शन में मैंने क्यों स्प्लिट किया, क्योंकि ये जो ब्लॉक है, ये ब्लॉक इस डायरेक्शन में स्लाइड कर सकता है। तो इसका ये जो एम जी वेट है, इसका जो वेट है, इस डायरेक्शन में भी इसका कुछ इफेक्ट होगा, इस डायरेक्शन में इफेक्ट होगा ना, तो ये इफेक्ट क्या करेगा, इस ब्लॉक को इस डायरेक्शन में स्लाइड कराना चाहेगा। तो एक कंपोनेंट अगर मैंने इस डायरेक्शन में बनाया तो दूसरा कंपोनेंट क्या करेगा, इसके साथ परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा, तो इस, इसका परपेंडिकुलर क्या होगा, इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है।
अब हमें क्या करना है, इसे रिजॉल्व करना था, एक तो अलोंग टू द प्लेन करना था, एक परपेंडिकुलर टू द प्लेन करना था। तो ये जो प्लेन है, इस प्लेन का परपेंडिकुलर ये हो गया, और एक हमें अलोंग टू द प्लेन मतलब इसी प्लेन की डायरेक्शन में भी हमें इसे रिजॉल्व करना था, ठीक है। अब हमें क्या करना है, बस ये जो कंपोनेंट मिले हैं ना, इन कंपोनेंट का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। ये वाला जो vector है जिसे हम वेट बोल रहे हैं, वेट ऑफ बॉडी, इसका मैग्नीट्यूड तो एम जी गिवन है, लेकिन ये जो दो कंपोनेंट vector हैं इनका हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। तो देखो उसे कैसे फाइंड करेंगे। तो देखो जैसे यहाँ पे ये थीटा एंगल अगर बन रहा है ना, तो हमेशा याद रखना अगर यहाँ पे थीटा एंगल बन रहा है तो यहाँ पे भी थीटा ही एंगल बनता है। इसे अभी प्रूफ करेंगे, ठीक है, इसे अभी प्रूफ करेंगे कि यहाँ पे क्या थीटा एंगल बन रहा है कि नहीं बन रहा। अब देखो यहाँ पे अगर ये थीटा एंगल बन रहा होगा तो ये वाला जो कंपोनेंट है, ये वाला कंपोनेंट इस वाले गिवन vector के साथ जो है थीटा एंगल बना रहा है, तो ये कंपोनेंट का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, एम जी कॉस थीटा हो जाएगा। और ये वाला जो कंपोनेंट है इसका जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा वो एम जी साइन थीटा हो जाएगा। समझ में आ रहा है। अब देखो इस चीज को प्रूफ कर लेते हैं कि मैंने यहाँ पे ये थीटा क्यों लिख दिया। देखो ये थीटा मैंने इसलिए लिखा, अगर मैं इस लाइन को यहाँ नीचे प्रोड्यूस करता हूँ, इस तरीके से प्रोड्यूस कर देता हूँ, तो यहाँ पे ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ये थीटा बन रहा है। तो ये वाला जो एंगल होगा ना, ये वाला जो एंगल, ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल जो बन रहा होगा ये 90 माइनस थीटा बन रहा होगा। देखो इसे प्रूफ भी किया जा सकता है। ये थीटा है प्लस ये कितना है 90 है, प्लस ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है, ये वाला एंगल, तो ये वाला एंगल, ये x is equal to कितना हो जाएगा 180 डिग्री, तो x is equal to कितना हो जाएगा 180 माइनस 90 माइनस थीटा, तो x is equal to कितना हो जाएगा आपका 90 माइनस थीटा। तो ये वाला जो एंगल है ये 90 माइनस थीटा है। तो देखो ये अगर 90 माइनस थीटा है तो ये कितना होगा, ये थीटा ही तो होगा, समझ रहे हो इसे, क्योंकि ये दोनों के दोनों कंपोनेंट vector ये टोटल कितना एंगल बना रहे हैं, 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। तो यहाँ ये अगर 90 माइनस थीटा बन रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना बनेगा, ये कितना बनेगा, ये थीटा ही तो बनेगा, समझ रहे हो। तो ये थीटा है और ये थीटा है, तो इसका जो ये जो कंपोनेंट vector है इसका magnitude M G cos theta हो जाएगा और इसका magnitude M G sine theta हो जाएगा, ठीक है। तो हमें ये M G cos theta, M G sine theta find करना है। तो ये जो एम जी कॉस थीटा पहले फाइंड कर लेते हैं, तो एम जी कॉस थीटा कितना हो जाएगा, देखो एम मास कितना दे रखा, टू के जी दे रखा, टू यहाँ लिखिए, जी का वैल्यू ये टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर हमें दे रखा है, ये टेन यहाँ पे आएगा और थीटा कितना दे रखा है, थर्टी डिग्री दे रखा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका twenty into cos thirty degree की जो वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू होती है, तो ये टेन यहाँ कट जाएगा, ये आ गया आपका टेन रूट थ्री न्यूटन, ठीक है। अब देखो हमें एम जी साइन थीटा भी कैलकुलेट करना है, तो ये एम जी साइन थीटा इस तरीके से कैलकुलेट हो जाएगा, मास टू दे रखा है, जी की वैल्यू टेन है और ये हो जाएगा आपका साइन थर्टी डिग्री, तो ये हो जाएगा आपका टू टेन जा ट्वेंटी, साइन थर्टी डिग्री की जो वैल्यू होती है वन अपॉइंट टू होती है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ये टेन, ये टेन न्यूटन आ जाएगा, ठीक है। अब देखो एक और चीज बताता हूँ, ये जो वेट होता है ना, ये जो वेट है, वेट का एसआई यूनिट क्या होता है, न्यूटन ही होता है। वेट क्या होता है, is a type of force, weight भी तो फोर्स ही होता है। क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा वेट के बारे में, वेट कोई अलग चीज नहीं होती है, वेट भी आपका फोर्स ही होता है। वेट का जो एसआई यूनिट होता है वो भी न्यूटन ही होता है, इसीलिए यहाँ पे ये मैंने न्यूटन न्यूटन लिखा है, ठीक है। ओके, तो ये क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाते हैं।